भरतपुर जिले में पुलिस ने कारेवाई करते हुए लूट की घटना को अंजाम देने वाले एक व्यक्ती को गरफतार किया है बता दें कि आरोपी ने फर्जी पुलिस कर्मी बन कर दो यूवकों से लूट की वारदात को अंजाम दिया था वही पुलिस द्वारा फरार आरोपी की तलाश में जुटी हुई है अटलबन थाने के ASI चतुरभुर्ज चौदरी ने बताया कि दो दन पहले मुरारी नामक व्यक्ती ने रिपोर्ट दर्च कराई थी रिपोर्ट में बताया गया था कि आरोपी ने नुमाईश मेले देखने आये दो यूवकों के साथ लूट पाट की पुलिस के अनुसार दोनों यूवक मेला देख कर लोहागड स्टेडियम की सीडियों पर बैठे हुए थे इतने में वहाँ दो यूवक आये और अपने आपको पुलिस कर्मी बता कर उन्हें धमकाने लगे आरोपियों ने वर्दी का रॉब दिखा कर दोनों यूवकों से मोबाइल फोन और ठाई हजार रोपे लेकर सेवर थाना चलने को कहा जब वो फर्जी पुलिस कर्मी के साथ थाने जा रहे थे तब ही रास्ते में पुलिस की एक गाड़ी आती दिखाई दी तो फर्जी पुलिस कर्मी घबरा गए और वहाँ से उन्हें छोड़ कर भाक गए